Hello everyone, welcome to Abhiyanta maths. दोस्तों, Abhiyanta maths यूट्यूब चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस चैनल पे टेक्निकल जॉब और गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड न्यूज़ सबसे पहले आपको प्रोवाइड करवाया जाता है। साथ ही साथ क्लास एलेवेंथ और ट्वेल्थ का मैथमेटिक्स का कोर्स फ्री ऑफ कॉस्ट में इस चैनल के माध्यम से आपको बताया जाता है, पढ़ाया जाता है। ठीक है दोस्तों, तो आपसे गुजारिश है कि जो लोग चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकॉन को सिलेक्ट कर ले। इससे क्या होगा कि जितने भी अपकमिंग वीडियोज़ हैं उनका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच पाएगा। साथ ही साथ अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करना न भूलें। दोस्तों, इस वीडियो में आज हम बात करेंगे क्लास ट्वेल्थ का मैथमेटिक्स का। ठीक है दोस्तों, देखिए समझिए, बहुत सारे लोगों का डिमांड था कि लॉन्ग क्वेश्चंस बताइए। ठीक है दोस्तों, लॉन्ग क्वेश्चंस जो है एग्जाम में बस इतना पढ़ लो काफ़ी है। ठीक है दोस्तों, लॉन्ग क्वेश्चन एग्जाम में जो मैं बता रहा हूँ, ठीक है, अप्रॉक्स ट्वेंटी क्वेश्चंस है, उसी में से सारा रहेगा। ठीक है, तो चलिए हम लोग देखते हैं क्वेश्चंस को। देखिए दोस्तों, पहला सवाल ये रहा आपके स्क्रीन पे। थोड़ा सा कलर को मैं चेंज करता हूँ। देखिए दोस्तों, क्लास ट्वेल्थ मैथमेटिक्स का है। पाँच मार्क्स किसी किसी बोर्ड में जो है ना चार मार्क्स का पूछा जाता है कि कितने मार्क्स का, फोर मार्क्स का। देखिए दोस्तों, पहला जो सवाल है ध्यान दीजिएगा, कह रहा है line makes angle alpha beta gamma delta. देखिए line makes angle alpha beta gamma delta with the diagonals of a cube, cube की बात हो रही है, ठीक है। Then prove that cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma plus cos square delta equal to four by three. ठीक है दोस्तों, ये आपको प्रूफ करना है पहला। दूसरा है sine square alpha plus sine square beta plus sine square gamma plus sine square delta equal to mixed fraction है टू टू बाई थ्री। ठीक है दोस्तों, बोले तो टू थ्री जा सिक्स और टू एट बाई थ्री लाना है। ठीक है दोस्तों, देखिए मैं इस सवाल को पहले सॉल्यूशन करवा देता हूँ, उसके बाद दूसरा क्वेश्चन आपको बताऊंगा। ठीक है दोस्तों, चलिए देखिए दोस्तों, देखिए पहला जो सवाल है कह रहा है a line makes alpha beta gamma delta with diagonals of a cube, then show that cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma plus cos square delta equal to four upon three. ठीक है दोस्तों, इसको करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, ध्यान दीजिएगा। फर्स्ट ऑफ ऑल आप एक क्यूब बनाइएगा। क्या करिएगा, एक क्यूब बना लीजिए। ठीक है दोस्तों, देखिए क्यूब बना हुआ है, ध्यान दीजिए, एक क्यूब बना लीजिए, इस तरह क्यूब बना लीजिए। ठीक है, I hope बातें समझ में आ रही होगी। ठीक है, आपका क्यूब तैयार हो गया। ठीक है, अब थोड़ा कलर को चेंज करता हूँ, ध्यान दीजिए, समझने वाली बात है। ये जो है बना गया है, देखिए ये वाई एक्सिस दिख रहा है आपको, इधर एक्स एक्सिस है, ठीक है, इधर क्या है जेड एक्सिस। अब देखिए दोस्तों इसमें क्या करना है, थोड़ा सा और ब्लैक ले लेता हूँ। अब देखिए हम लोग क्यूब एक बन गया। ठीक है, एम पॉइंट है यहाँ पे, के है, एक्स है, आर है, ठीक है दोस्तों, जेड है, वाई है। ठीक है, वाई में क्या है समझिएगा, एक्स से चलते हैं तो शुरू में लिखा गया है कोऑर्डिनेट ए जीरो जीरो, सुनिएगा ध्यान से। और देखिए यहाँ वाला हो गया ए जीरो जीरो, ठीक है, वाई एक्सिस है तो जीरो ए ए हो गया। ठीक है, जीरो ए ए कोऑर्डिनेट यहाँ से चलना है आपको, साइड ए दिया हुआ है, क्यूब है, साइड हम लोग मान लिए हैं कितना है, क्यूब का साइड ए है। ठीक है दोस्तों, देखिए एक्स कोऑर्डिनेट बता रहा हूँ यहाँ से, ध्यान दीजिएगा आप, ए जीरो जीरो, वाई कोऑर्डिनेट बता रहा हूँ जीरो ए जीरो। ठीक है, अब जेड में आ जाइए तो क्या हो जाएगा, जीरो जीरो ए हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये ओरिजिन है तो जीरो जीरो रहेगा। ठीक है, देखिए यहीं से डिस्टेंस मेजर किया जाता है। डिस्टेंस जो है ना हमेशा कहाँ से मेजर करेंगे हम लोग, ओरिजिन से। ठीक है दोस्तों, यहीं से जीना मरना है आपको। यहाँ से एक्स के तरफ ए गए तो ए, और वाई की तरफ कुछ गए ही नहीं तो जीरो जीरो हो गया। ठीक है, अब वाई में देखिए यहाँ से वाई गए हम लोग, क्या वाई कोऑर्डिनेट में चले ए, आ एक्स और जेड में कुछ नहीं चले तो जीरो ए जीरो हो गया। जेड की तरफ बात आ गई तो जेड के तरफ हम लोग चले ए और बाकी एक्स वाई नहीं चले तो हम लोग क्या है जीरो जीरो। कोऑर्डिनेट पता चल गया आपका एक्स वाई जेड का। अब देखिए ये पॉइंट एम है ना इसका, देखिए यहाँ से चलेंगे ये तीनों तरफ से क्या है ए है, देखिए मार्क कर रहा हूँ ब्लैक, एम पे जो है ए, ए है। ठीक है, टी पे आ जाइए, सबका कोऑर्डिनेट की हमको ज़रूरत पड़ेगी आगे। ठीक है दोस्तों, जीरो ए, ठीक है, और आर में आ जाइए तो ए जीरो ए, और के की बात कर लेते हैं हम लोग तो ए ए जीरो, ठीक है। इस तरह हम लोग कोऑर्डिनेट को देख लिए, है ना। अब देखिए आगे हम लोग बढ़ते हैं, ध्यान दीजिएगा डायगोनल निकालना है इसका, है ना। फोर डायगोनल ओ एम के लिए डायग्राम में आप देखिए, डायगोनल ओ एम के लिए देखिए क्या करेंगे हम लोग, ओ कलर, चलिए कलर रेड लेता हूँ। फोर डायगोनल ओ एम के लिए डायरेक्शन रेशियोज ऑफ ओ एम निकाल लेंगे तो फार्मूला क्या होता है, X two minus X one minus है, X two minus X one comma दीजिए Y two minus Y one comma Z two minus Z one. अब X two minus X one जो है ना ओ एम में देखिए डायग्राम में एक्स टू क्या है, A minus zero X one. उसी तरह Y two minus Y one करिए, ए माइनस जीरो है, ये कॉमा है, ठीक है ना दोस्तों। इस तरह ए आ गया, ठीक है, तीन गो ए आ गया। अब टेकिंग कॉमन ए कॉमन ले लीजिए तो वन वन बच जाएगा, क्या होगा वन वन, ठीक है दोस्तों। अब हम लोग डायरेक्शन रेशियो ओ एम के लिए देखेंगे। अभी देखिए डायरेक्शन रेशियो निकाले थे ओ एम का, अब क्या करेंगे डायरेक्शन कोसाइन निकालेंगे। क्या निकालेंगे, डायरेक्शन कोसाइन निकाल लेंगे हम लोग ओ एम का, ठीक है। एल एम एन होता है, देखिए एल का वैल्यू कितना था, ये डायरेक्शन कोसाइन देखिए मैं लिख देता हूँ, एल बराबर होता है ए बटा 3-D में पढ़ाए थे, ए बटा root under A square plus B square plus C square, ठीक है। कोई दिक्कत, I hope कोई दिक्कत नहीं हो रही होगी, ठीक है। ए का वैल्यू वन है, वन का स्क्वायर टू, इस तरह तीनों एलिमेंट सेम होगा, one by root three, one by root three, ठीक है। देखिए मैं यहाँ बताया हूँ, यही ए बी सी तीनों निकलेगा, है ना। बी बटा root under A square B square C square, C बटा root under A square plus B square plus C square. इस तरह इतना हम लोग कैलकुलेट कर लिए। अब हम जानते हैं, क्या जानते हैं, कॉस अल्फा इक्वल टू जानते हैं हम लोग एल वन एल टू, देखिए फार्मूला है L one L two plus M one M two plus N one N two, ठीक है। अब एल इंटू एल टू का वैल्यू जो है ना इसको रखिएगा, देखिए एल टू हो गया, ये एम टू हो गया, ठीक है, I N to हो गया, रख दिए, सबका वैल्यू सेम है। आगे बढ़ते हैं, इस तरह से हम लोग क्या देखें कि आ गया L by root three, M by root three, N by root three आ गया। अब डायगोनल जेड के देखते हैं, सिमिलरली एक को निकाल लिए जेड टू जेड के के लिए हम लोग ए ए माइनस ए लिख देंगे, ठीक। डायरेक्शन कोसाइन इसका निकालेंगे हम लोग तो one by root three, one by root three minus A है ना, तो minus one by root three हो, ये दोनों साथ में निकाल ले। अब कॉस बीटा देखिए, वहाँ अल्फा माने थे, यहाँ देखिए ध्यान दीजिए कॉस अल्फा लिए थे, यहाँ पे कॉस बीटा का वैल्यू हम लोग कैलकुलेट कर लेंगे, L by root three plus M by minus N by root three, इस तरह हम लोग निकाल लिए, ठीक है।
आगे देखिए, अब डायगोनल हम लोग निकालेंगे किसका, वाई आर का, डायगोनल why are. अब why are के लिए direction ratio A minus A zero, direction cosines one by root three minus one by root three one by root three, ठीक है, बीच में माइनस, कॉस गामा मान रहे हैं, अल्फा बीटा गामा, चार गो डायगोनल है क्यूब में, चारों डायगोनल को हम लोग कैलकुलेट करेंगे, ठीक है दोस्तों, क्योंकि चार एंगल बना रहा है, alpha beta gamma delta. Diagonal T X के लिए डायरेक्शन रेशियो क्या हो जाएगा, A minus A minus A, ठीक है। आगे डायरेक्शन कोसाइंस जो है क्या होगा, उसे माइनस लगा दीजिए, minus one by root three minus one by root three. और कॉस डेल्टा का वैल्यू कैलकुलेट करिएगा तो L by root three minus M by root three minus N by root three होगा। कॉपी पेन निकाल के बैठिए, ठीक है ना दोस्तों। ए प्लस बी का होल स्क्वायर होता है A square B square C square plus two A B two B C two C A, इसका ज़रूरत होगा आगे। एल स्क्वायर एम स्क्वायर का वैल्यू क्या होता है, वन होता है, आप जानते हैं, ठीक है। इस तरह हम लोग निकाल लिए चारों डायगोनल। अब एल एच एस में चलते हैं हम लोग, कहाँ चलते हैं, एल एच एस में। I hope दिख रही होगी। चलिए देखिए एल एच एस में क्या है, cos square alpha cos square beta cos square gamma plus cos square delta. Value रख दीजिए, कॉस अल्फा इतना निकाले थे L by root three M by root three plus N by root three whole square. उसी तरह cos beta cos gamma cos delta का वैल्यू रखिए आप, ठीक है, होल स्क्वायर है। A plus B plus C का होल स्क्वायर करिए तो देखिए दोस्तों एल स्क्वायर देखिए कई जगह है, चार जगह दिख रहा है ना, तो वन बाई थ्री हो जाएगा। L square M square calculation short में करिए, two A B two L M M N N L L square M square N square two L M N, इस तरह से आप कैलकुलेट करिएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ से एल स्क्वायर एम स्क्वायर देखिए एन स्क्वायर दिख रहा है, यहाँ दिख रहा है L square M square N square, यहाँ दिख रहा है, इस तरह चार दिख रहा है। One plus one by three common ले लिए थे, वन बाई सब में टर्म में क्या है वन बाई रूट थ्री है, तो देखिए वन बाई रूट थ्री का स्क्वायर आप करिएगा तो क्या आ जाएगा, वन बाई थ्री आएगा, वन बाई थ्री इधर इस तरह फोर बाई थ्री आपका प्रूव्ड हो गया, आर एच एस प्रूव्ड। अब देखिए आपको खुद करना है, देखिए साइन स्क्वायर पहला प्रूफ हो गया ये, ठीक है, पहला क्या हो गया प्रूफ, दूसरा खुद करिएगा। अगर एग्जाम में दूसरा पूछा है ना तो फिर भी पहला प्रूफ करना पड़ेगा यही, ठीक है। अब कॉस स्क्वायर अल्फा को बदल दीजिएगा, देखिए one minus sine square alpha में, देखिए थोड़ा सा कलर को चेंज कर रहा हूँ, देखिए कॉस स्क्वायर को बदल लीजिए one minus sine square alpha, उसी तरह one minus cos square beta, उसी तरह प्लस दीजिए one minus cos square gamma, cos square gamma plus one plus sorry minus one minus cos square delta हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए वन वन कितना आ गया, देखिए एक वन यहाँ हो गया, एक वन यहाँ दिख रहा है, चार गो वन आ गया, ठीक है, चार हो गया। और sine square alpha cos square alpha होगा। कॉस स्क्वायर इसका हम लोग निकाल लिए थे, वैल्यू कितना फोर बाई थ्री आ रहा है, तो इसको घटा दीजिए तो बारह में से चार चला गया बटा तीन, आठ बटा तीन आ गया, यही ना लाना था, दूसरा प्रूफ हो गया, ठीक है दोस्तों। कॉस स्क्वायर अल्फा देखिए को बदल लीजिए one minus sine square alpha में, ठीक है, थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया, देखिए कॉस को बदलना था साइन में, ठीक है दोस्तों, तो वन माइनस क्या हो जाएगा साइन स्क्वायर अल्फा, बोल रहे थे वो थोड़ा स्लिप ऑफ टंग हो गया। देखिए आगे one minus cos square beta plus one minus, फिर देखिए कॉस लिखा रहा है, इसको बदलिएगा साइन में, ठीक है। देखिए यहाँ लिख रहा हूँ one minus sine square alpha plus one minus sine square beta plus one minus sine square gamma plus one minus sine square delta, सब में साइन लगाना है। अब देखिए, देखिए एक दो तीन चार, चार आ गया जी, ठीक है, कोई दिक्कत। और देखिए निकाल चुके हैं हम लोग, चार बटा थ्री को घटा दीजिए, ठीक है, तो क्या आएगा चार तिया बारह माइनस चार बटा तीन आ गया है ना, आठ बटा तीन आ गया। इसी को पूर्णांक में तोड़िएगा, दो पूर्णांक दो बटा तीन आंसर आ जाएगा आपका, ठीक है। साइन में कन्वर्ट करने के लिए, क्योंकि जानते हैं कॉस स्क्वायर थीटा होता है one minus sine square theta, ठीक है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, अब आते हैं हम लोग जो क्वेश्चंस है उस उसको कंटिन्यू करते हैं। पहला मैंने आपको बता दिया, ठीक है दोस्तों, पहला क्वेश्चन खलास हो गया।
चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, सब अपने आप में इम्पोर्टेंट है, ये भी भी, भी आई है, स्टार लगा लीजिए, ठीक है। देखिए find the shortest distance between the lines दिया हुआ है। लाइंस क्या है समझिएगा थोड़ा। ये लाइंस जो दिया गया है x plus one by seven equal to y plus one by minus six, z plus one by one and x minus three upon one, y minus five upon minus two, z minus seven upon one. Shortest distance निकालना यहाँ दिया गया है, जो इक्वेशन है ना कार्टेजियन फॉर्म में, कभी-कभी वेक्टर फॉर्म में दे दिया जाता है, वो आसान होता है, ठीक है, in comparison to Cartesian form. X Y Z दिखे तो क्या समझिएगा, कार्टेजियन फॉर्म, ठीक है। 3-D में मैंने बताया था आप सबों को, ठीक है। चलिए हम तीसरा सवाल देखते हैं, वो भी खूबसूरत सवाल है। देखिए अगर आप अभी तक आप कुछ भी नहीं पढ़े हैं ना, फिर भी आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, केवल इतना आप कर लीजिए, सफिशिएंट है। और एक ज़रूरी बात कि अभी आप खुद में जो है ना कॉन्फिडेंस को बनाए रखिएगा, पेशेंस को लूज नहीं करना है। और अभी मात्र दो काम करना है, एक प्रीवियस ईयर्स कम से कम 5 सेट प्रैक्टिस कर लीजिए, और मॉडल पेपर जो सैम्पल पेपर निकाला जाता है बोर्ड के द्वारा, जैसे बिहार बोर्ड, सीबीएसई और अदर स्टेट बोर्ड जो निकालती है, मॉडल पेपर को आप सॉल्व करिए, ठीक है। बस दो काम करना है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को क्वेश्चन बैंक से 5 साल का कर लीजिए और सैम्पल पेपर मॉडल पेपर को सॉल्व करिए। 5 सेट इसमें भी दिया हुआ रहता है, टोटल 10 सेट कर लीजिए, 10 दिन टाइम है आपके पास, ठीक है दोस्तों। चलिए अब हम तीसरा सवाल आते हैं, find the vector equation of the plane passing through the direction through the intersection of the planes r dot two i plus two j minus three k equal to seven and r dot two i plus five j plus three k equal to nine and through the point two one three. ठीक है दोस्तों, ये भी 3-D का सवाल है। आगे हम देखते हैं अब डिफरेंशिएशन का, if y equal to root tan x plus root tan x plus root infinite series का है, तो d y by d x निकालना है, ठीक है दोस्तों। देखिए इसका शॉर्ट तरीका बता देता हूँ, ठीक, कि ऑब्जेक्टिव में पूछेगा ना ये, तो टेन का डिफरेंशिएशन निकाल लीजिए। टेन का क्या होता है, सेक स्क्वायर एक्स होता है, ठीक है, और नीचे में टू वाई माइनस वन होता है, ठीक है। मान लीजिए साइन रहता तो कॉस एक्स बटा टू वाई माइनस वन हो जाता, मान लीजिए कॉस रहता है तो minus sine x by two y minus one. I hope समझ में आ गया होगा। और ये लॉन्ग क्वेश्चन है 5 नंबर में, तो आपको पहला काम क्या करना पड़ेगा, इसको मानना पड़ेगा, ठीक है। y equal to क्या हो जाएगा, root under Tan x plus y, क्या हो जाएगा, टेन एक्स प्लस वाई। देखिए इतना फिर वाई दिख रहा है आपको। इस तरह से डिफ्रेंशिएट करिएगा दोनों तरफ। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगर इसका सॉल्यूशन में आपको दिक्कत होगा तो कमेंट करके बताइएगा, और साथ ही साथ जो लोग चैनल पे नए हो Telegram link से जुड़ जाइए, उसमें आपका पीडीएफ मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, टेलीग्राम का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। अगला सवाल पांचवा करा है, using matrix solve the equation. ये देखिए तीन इक्वेशन दिया गया है, एक्स वाई जेड तीन अननोन है, आपको मैट्रिक्स मेथड से सॉल्व करना है। ठीक है ना दोस्तों, एक्स बराबर होता है ए इनवर्स बी, यही फार्मूला आपको लगाना है। हाँ, इसमें थोड़ा टाइम लगता है। ठीक है दोस्तों, ए इनवर्स का फार्मूला क्या होता है मैं थोड़ा सा रिकॉल कर रहा हूँ। ठीक है, ए इनवर्स होता है एडजॉइंट ए, अब बटा में क्या होता है डिटर्मिनेंट ए। ठीक है दोस्तों, इस तरह आप निकालिएगा, सॉल्व करिएगा ये फार्मूला यूज करके। ठीक है ना, x equal to A inverse B. चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, छठा सवाल डिफ्रेंसिएशन का सवाल है। अभी जो देखे थे वो मैट्रिक्स का सवाल था। करा if x to the power y equal to y पे पावर एक्स, बहुत ही फेमस सवाल है। X to the power y equal to y पे power x, then show that d y by d x equal to y upon x into x log y minus y upon y log x minus x. ठीक है दोस्तों, इसको करिएगा आप लोग। अब हम इंटीग्रेशन में आते हैं। सातवां सवाल देखिए, इंटीग्रेट करना है three x plus five upon x cube minus x square minus x plus one. दूसरा जो है e to the power two x sine x d x. अब हम आठवां सवाल देखेंगे, कैमा देखेंगे। अब हम लोग आठवां सवाल क्वेश्चन नंबर एट देखेंगे। कह रहा है इंटीग्रेट करना है कि पहला देखिए इंटीग्रेट ये डेफिनेट इंटीग्रल का है, अभी इनडेफिनेट का देखे थे हम लोग, लिमिट नहीं लगा होगा तो उसको इनडेफिनेट बोलते हैं, लिमिट लगा हुआ है डेफिनेट बोलते हैं। जीरो टू पाई है, ठीक है, x log sine x d x होता है। ठीक है दोस्तों, इसका इंटीग्रेट करना है, सब पाँच मार्क्स में आने वाला है, लॉन्ग क्वेश्चन है, पाँच अप पाँच मार्क्स में कोई कोई बोर्ड चार मार्क्स में पूछते हैं। दूसरा है जीरो टू पाई करना है integrate x tan x upon sec x plus tan x. तीसरा जो आपका सवाल दिख रहा है zero to pi log one plus tan x d x. ठीक है दोस्तों, तीसरा हो गया। चौथा देखिए जीरो टू पाई इंटीग्रेट करना है आपको log sine x d x, log sine x d x. ठीक है ना, ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट है चौथा वाला।
चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। बस आपको इतना कर लेना है, इतना में नहीं कोताही करना है। नौवां सवाल देखिए, एक भी फालतू नहीं आएगा board exam में। डिफ्रेंशिएट करना है आपको tan inverse one plus x square minus one upon x with respect to tan inverse x. इसमें नहीं फंसना है आपको, एक्स का रहा जीरो नहीं होगा, ठीक है। जीरो अगर होगा डिनोमिनेटर जीरो हो जाएगा, कहने का मतलब अनडिफाइंड हो जाएगा, ठीक है। चलिए दसवां देखते हैं हम लोग। दसवां कह रहा है if x equal to a cos t plus log tan t, ये देखिएगा, ध्यान दीजिएगा, थोड़ा बड़ा ब्रैकेट दे देता हूँ। लॉग tan टी जो है ना, ये एंगल के रूप में है, ध्यान दीजिएगा, लॉग tan टी, ठीक है, tan theta, log पूरा जो है ना log tan t by two है, ठीक है दोस्तों। और y equal to a sin t है, तो find d y by d x. सुन लीजिए, x equal to a cos t plus log tan t by two, y equal to दिया हुआ है ए साइन टी, तो ये पैरामेट्रिक इक्वेशन है, दो को दिया है, d y by d x निकालिएगा, ठीक है। कैसे निकालिएगा आप लोग, फार्मूला लगा दीजिएगा, d y by d x equal to d y upon d t by d x upon d t, ठीक है दोस्तों। पहले इस पहला से निकाल लीजिए d x upon d t, दूसरा से d y by d t, फिर कर दीजिए डिवाइड, खेला खत्म। अगला सवाल देखते हैं हम लोग, इलेवन नंबर सवाल कह रहा है फाइंड द जनरल सॉल्यूशन, ये डिफरेंशियल इक्वेशन का सवाल है। Find the general solution of the differential equation sec square x tan y d x plus sec square y tan x d y equal to zero, ठीक है। इसका आप लोग को जनरल सॉल्यूशन, एक पार्टिकुलर सॉल्यूशन भी पूछा जाता है, उसमें कंडीशन दे दिया, दे दिया रहेगा कि when x equal to zero y equal to something, ठीक है दोस्तों, सारा पढ़ाया हुआ है। चलिए देखिए ट्वेल्व नंबर सवाल कह रहा है find the equation of tangent and normal to the curve y equal to x cube plus two x plus six which are parallel to the line x plus fourteen y plus four equal to zero. ये भी वी वी आई है। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं हम लोग, दो गो थ्योरम बताए थे, रोल्स थ्योरम एगो L M V T Lagrange's mean value theorem, इसको मीन वैल्यू थ्योरम भी शॉर्ट में बोला जाता है, एल एम वी टी को मीन वैल्यू थ्योरम भी बोला जाता है। लैग्रेंजेज साइंटिस्ट थे, mean value theorem. Rolle's theorem आगे देखिए तेरहवां, verify Rolle's theorem for the function f x equal to root under four minus x square और ए इंटरवल दिया है माइनस टू टू टू। इसमें क्या करना है आपको, f dash c equal to zero करके कैलकुलेट करना है, है ना, रोल्स थ्योरम में।
Verify L M V T करना है, L M V T for the function x cube दिया हुआ है, देखिए x cube minus two x square minus x plus three in the interval zero से वन है, ठीक है दोस्तों। इसमें क्या फार्मूला लगाते हैं, एफ डैश सी का फार्मूला बदल जाता है दोनों, F B minus F A बटा बी माइनस ए, ठीक है। लिख दूँ, चलो लिख देता हूँ इधर। F dash C equal to होता है F B minus F A बटा बी माइनस ए। चलिए नहीं दिख रहा, अच्छे से लिख देता हूँ। रोल्स थ्योरम में क्या करिएगा आप, F dash C equal to zero, ठीक है। Then there exist at least one point C in the interval A B. A हो गया माइनस टू, अब बी हो गया बताए थे टू हो गया, ठीक है। एल एम वी टी का फार्मूला मैं यहाँ लिख रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा। F dash C equal to जो होगा F B minus F A, F B minus F A upon B minus A, ठीक है दोस्तों। ये फार्मूला हो गया किसका, एल एम वी टी का, F dash C Rolle's theorem का। कोई दिक्कत, I hope कोई दिक्कत नहीं हो रही होगी। आगे बढ़िए। पंद्रहवां सवाल देखिए, कह रहा है सोल्व करना, ये भी डिफरेंशियल इक्वेशन का सवाल है, ठीक है दोस्तों। किसका सवाल है, डिफरेंशियल इक्वेशन का। X d y by d x है ना, तो एक फॉर्म बताए थे आपको, उस पर आप बैठाइएगा, ठीक है। I F निकालने के लिए बताए थे, इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालिएगा, सॉल्यूशन निकालिएगा, उसी कंसेप्ट पे बनेगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। सोलहवां सवाल तो समझिए रामबाण है, इसको कोई टाल ही नहीं सकता, किसी का औकात नहीं है, हटा देगा क्वेश्चन। कह रहा है solve L P P. L P P का मतलब होता है linear programming problem. Graphically minimise देखिए बोला जा रहा है, मैक्सिमाइज भी बोल सकता है। Z equal to three x plus nine y subject to the constraints. देखिए दोस्तों ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है कि ग्राफ किसका खींचा जाता है, तो बोलिएगा कंस्ट्रेंट्स का, ठीक है। आगे समझिए, जो दिया गया है ना, यहाँ का इक्वेशन है, एक पाँच को दिया गया है, एक दो तीन चार पाँचों को एक ही में खींचना है। और जो ग्राफ देखिए, ग्राफ का जो साइडेड रीजन आता है, मान लीजिए ऐसे आप बनाएं, ठीक है, इतना दूर कॉमन आ गया, इसको फिसिबल रीजन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, फिसिबल रीजन बोला जाता है। और इसमें जो है कॉर्नर पॉइंट होता है। क्या होता है? कॉर्नर पॉइंट। सारा खेल ग्राफ ड्रॉ करिए इसका कंसंट्रेट का, फिर बाद में वैल्यू रख दीजिए यहाँ से, ठीक। कॉर्नर पॉइंट मान लीजिए वन टू आ गया तो वन टू में रख दीजिए, एक्स के जगह वन, वाई की जगह टू, ठीक है। यहाँ पे रखना है, देख लेंगे हम लोग वैल्यू क्या आ रहा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, है ना। इस तरह सॉल्व कर लीजिएगा, कोई दिक्कत होगा तो बताया जाएगा, फिर कमेंट करिएगा। आगे देखिए probability का सवाल है। करा suppose that five percent of men and zero point two five percent women have grey hair, ठीक है। कहने का मतलब कुछ नहीं, हेयर ग्रे करवाते हैं। Suppose that five percent of men zero point two five percent women जो है ना बाल को ग्रे करवाती है, ठीक है। A grey haired person is selected at random, grey hair person को सिलेक्ट करना है, मेन होगा नहीं तो वोमेन होगा, दो ही कंडीशन है, है ना। What is the probability, what is the probability of this person being male. देखिए मेल होने का क्या probability है। एज्यूम that जो तीन कंडीशन दिया गया है ना उसमें इक्वल नंबर ऑफ मेल और फीमेल का प्रायोरिटी दिया गया है, ठीक है दोस्तों। देखिए मैं हिंट दे रहा हूँ, यहाँ पे आप बेस थ्योरम लगाइएगा। कौन थ्योरम लगाइएगा? बेस थ्योरम मैंने बताया है, बेस थ्योरम लगाइएगा, ठीक है। बेस थ्योरम लगाकर आप, बेस थ्योरम अगर आप नहीं पढ़े हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर probability class-12 maths टाइप कर, टाइप करिए प्लेलिस्ट में जाकर, वहाँ पे देख लीजिए, ठीक है दोस्तों। वहाँ काफ़ी डिटेल में मैंने बताया है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग अठारहवां सवाल, ठीक है दोस्तों। अठारह नंबर सवाल कर रहा है find the interval in which function f x equal to two x cube minus nine x square minus twelve x plus one is increasing, ठीक है दोस्तों। इंक्रीजिंग कर रहा है तो क्या करिएगा, f dash x greater than equal to zero करिए, ठीक है। और सॉल्व करिए, उससे इंटरवल आपको निकल जाएगा, ठीक है। साइन स्कीम खींच लीजिए, नहीं तो फार्मूला होता है उससे कर लीजिए, दो दो तरीका है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। ये क्या हो रहा है, उन्नीस नंबर देखते हैं हम लोग एरिया से। कह रहा है find the area bounded by the circle x square plus y square equal to four and the line x plus y equal to two. ठीक है दोस्तों, इसमें आपको एरिया निकालना है इंटीग्रेशन मेथड यूज करके। कौन सा मेथड अप्लाई करिएगा? इंटीग्रेशन, इंटीग्रेशन मेथड यूज करना है आपको, उसी से आपको निकाल लेना है। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। चलिए एक और प्यारा सा सवाल है, कह रहा है find the value of a, ये निकालना है आपको, एंड बी। छी छी, चलिए देखते हैं बीसवां नंबर सवाल। कह रहा है find the value of a, a निकालना है, ठीक है, and b such that the function defined by f x equal to five कब है? जब x less than equal to two है, ए एक्स प्लस बी है जब दो और दस के बीच में है, ठीक है, कंटिन्यूअस एक ही से एक्स ग्रेटर। देखिए दो पॉइंट पे चेक करिएगा आप, हिंट दे रहा हूँ बीसवां नंबर सवाल का। एट एक्स बराबर आपको चेक करना है टू पे, क्या निकालिएगा? V F, value of function निकालिए, एल एच एल निकालिए, left hand limit, R H L निकालिए। ठीक है दोस्तों, और ये तीनों को इक्वल कर दीजिए, ठीक है, नहीं तो डायरेक्ट भी कर सकते हैं आप कि since f x is continuous at x equal to two, therefore V F equal to L H L equal to R H L. ठीक है, दो बार एट एक्स बराबर टू पे करिए, फिर एट एक्स बराबर किस पे, टेन पे, ठीक है, क्योंकि डाउटफुल पॉइंट वही है, चेंज पॉइंट टू हो गया, टेन हो गया, और तो कुछ दिख नहीं रहा है इधर इतना दूर में, ठीक है। तो हमेशा कोई भी फंक्शन जो होता है वो एवरी पॉइंट पे कंटिन्यूअस होता है except change point, doubtful point. Okay guys, I hope समझ में आ रही होगी सारी बातें। चलते हैं हम लोग नेक्स्ट का सवाल की ओर। इक्कीसवां सवाल है, प्रूव that determinant का है। कॉलम में रो में मैं बोल रहा हूँ वन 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 दिया गया है, ठीक है, ए बी सी है दूसरा रो में, तीसरा रो में है A cube B cube C cube. आपको शो करना है A plus B plus C, A minus B, B minus C, same C minus A. ठीक है दोस्तों, इसमें फार्मूला का यूज करिएगा आप लोग, ठीक है ना। क्या करना है, कॉमन वॉमन लेकर बनाइए खुद में, ठीक है।
आई होप आज हम लोग ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन देखे हैं, ठीक है ना। इसमें से कोई भी सवाल जो है मिस नहीं करना चाहिए आपका। पाँच नंबर का सवाल है, यानी बीस नंबर कंफर्म हो गया, ठीक है दोस्तों। बीस से पच्चीस नंबर जो है ना एक वीडियो में आपका कवर हो गया। तो आई होप वीडियो अच्छा लगा होगा, तो लाइक शेयर करिए, ठीक है दोस्तों। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कुछ और नए सवालों के साथ। तब तक के लिए take care, bye, thank you, जय हिंद।